दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि साल 1971 में राजेश खन्ना साहब की फ़िल्म हाथी मेरे साथी रिलीज हुई थी और फिल्म की कहानी और फिल्म के गाने और फिल्म इतनी बढ़िया थी कि दर्शकों को ये फिल्म बेहद पसंद आती है। तो आज बात करने वाले हैं फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, और साथ ही साथ आपको बताएंगे फिल्म से जुड़े बहुत सारे ऐसे अननोन फैक्ट, बहुत सारी ऐसी सच्ची बातें हैं फिल्म से जुड़ी जो आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आप इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ फिल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं फिल्म के बारे में। डेविड अब्राहम, राजेश खन्ना साहब, तनुजा, के एन सिंह और मदनपुरी इस फिल्म में हमें अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे एम ए थिरुमुगम। प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को सैंडो एम एम ए और चिन्नप्पा थेवर ने। म्यूजिक दिया था इस फिल्म को लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। अगर बजट की बात की जाए तो एक करोड़ रुपए से भी कम के बजट में बनी थी ये फिल्म और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने साढ़े तीन करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में सात करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक ड्रामा फैमिली म्यूजिकल फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं फिल्म से जुड़े अननोन फैक्ट के बारे में। नंबर एक, दोस्तों हाथी मेरे साथी फिल्म के रिलीज होने के कई सालों के बाद अभिनेत्री तनुजा अपनी बेटी काजोल को सर्कस लेकर गई हुई थी। वहां पर एक हाथी ने तनुजा का पल्लू पकड़ लिया और उनका पल्लू पकड़कर छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं हुआ। तनुजा ने सोचा कि यह हाथी मेरे साथ इस तरह का बर्ताव क्यों कर रहा है। इसके बाद तनुजा को बताया गया कि ये वही हाथी है जो हाथी मेरे साथी फिल्म में था। और अब हैरानी वाली बात तो ये थी कि इतने सालों के बाद भी हाथी ने तनुजा को पहचान लिया था। नंबर दो, दोस्तों राजेश खन्ना साहब को इस फिल्म की कहानी कुछ खास पसंद नहीं आई थी और उनको लग रहा था कि इसकी स्क्रिप्ट अच्छी नहीं है, तो उन्होंने नए लेखकों को लेने की बात की फिल्म में और वो बात कर रहे थे सलीम और जावेद की। अब उनको इस फिल्म में लिया भी गया और जब फिल्म रिलीज हुई बॉक्स ऑफिस पर तो फिल्म ने धमाल मचा दिया और दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आई। और उसके बाद राजेश खन्ना को बड़ी हैरानी हुई कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बड़ी सफल फिल्म साबित हुई और फिर सलीम जावेद भी रातों रात स्टार बन गए थे। नंबर तीन, दोस्तों फिल्म हाथी मेरे साथी बचपन से ही हॉलीवुड स्टार लूसी लियो की पसंदीदा फिल्म है और वो हमेशा ही चल चल मेरे हाथी गाना गाती है। नंबर चार, फिल्म हाथी मेरे साथी राजेश खन्ना साहब के करियर की बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में शामिल है और ये बड़ी फिल्मों में से एक है राजेश खन्ना साहब की फिल्मों में। नंबर पांच, दोस्तों, हाथी मेरे साथी पहली भारतीय फ़िल्म थी जिसने H M V music silver disc जीती थी। नंबर छह, इस फ़िल्म में एक सीन है जब हाथियों की दौड़ होती है। उस दौड़ में खलनायक के एन सिंह का हाथी दौड़ में हार जाता है। अब हैरानी वाली बात तो ये है कि के एन सिंह ने अपने हाथी को मार डाला था क्योंकि वो दौड़ में हार गया था। नंबर सात, दोस्तों साल 2017 में पशु एडवेंचर पर आधारित हाथी मेरे साथी नाम से फ़िल्म की घोषणा राणा दग्गुवती के साथ भी की गई थी। नंबर आठ और आखिरी unknownfacts, दोस्तों फ़िल्म हाथी मेरे साथी साल 1971 में सबसे ज्यादा कमाई करने के मामले में साल 1971 की सबसे बड़ी फ़िल्म थी, यानी कि सबसे पहले नंबर पर थी सभी फिल्मों में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आप भी जानना चाहते हैं अपनी पसंद की किसी भी मूवी के बारे में तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। Thank you.